आज से लाखो वर्ष पहले इस धर्ती पर इंसानों की ही तना की कई परजातियां पाई जाती थी जिसमें से कई परजातियां अपनी कमियों की वज़े से जल्दी ही विलुपत हो चुकी थी लेकिन नियंडर थल एक ऐसी परजाती थी जिसने हॉमो सेपियन्स यानि जो आज के मौडरन इंसाने इनको उस समय काफी टक्र दी थी दोस्तों आज के समय में मौजूद जितने भी मुनुश्य जीवित है उन सभी को हॉमो सेपियन्स कहा जाता है नियंडर्थल और होमो सेपियन्स का DNA 99.7% आपस में मिलता था नियंडर्थल पर जाती का बोड़ी स्ट्रक्चर हमसे थोड़ा सा ही अलग था उनके सिर का साइज काफी बड़ा हुआ करता था और उनके ब्रेन का साइज भी काफी बड़ा था उनके हाइट पांच फीट के आसपास हुआ करती थी विज्यानिकों का मानना है कि नियंडर्थल काफी लड़ाक हुआ करते थे जबकि हमने यानि होमो सेपियन्स ने उनने टीम वर्क के साथ खतम कर दिया